हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से adda247 आपके यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे फर्स्ट ऑफ JANUARY 2024 की most important news. Okay, session बहुत शानदार रहने वाला है मेरे दोस्त, आपको मजा आ जाएगा आज के सेशन में, क्योंकि आज का सेशन मेरे दोस्त कहीं ना कहीं 2024 को ध्यान में रखते हुए है कि 2024 हम लोग किस तरीके से लेकर चलने वाले हैं। Current affairs मात्र ही हमारे लिए सिर्फ फोकस करने के लिए नहीं होता, हमारे लिए कहीं ना कहीं current affairs के साथ साथ static gk भी इंपॉर्टेंट होता है, और उसके साथ साथ फाइनेंशियल अवेयरनेस, बैंकिंग टर्मिनोलॉजी, बहुत सारी चीजें जिन पे कहीं ना कहीं हमें फोकस करना होता है। आज का सेशन कहीं ना कहीं आपको यह समझ में आएगा कि हाँ, शुरुआत हम लोग इस तरीके से करेंगे और इसको बेहतर की तरफ और बेहतर की तरफ और बेहतर की तरफ आगे लेकर चलेंगे। बट आप लोगों से गुजारिश है कि प्लीज वीडियो के आखिरी तक बने रहिएगा। सेशन में आपको static gk, सेशन में आपको इंपॉर्टेंट current affairs, सेशन में आपको मेरे दोस्त बहुत कुछ मिलने वाला है, बहुत कुछ मिलने वाला है। तो आप लोगों से गुजारिश रहेगी मेरे भाई, प्लीज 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 इस वीडियो के आखिरी तक बने रहिएगा। ओके, प्लीज समझ में आ गया? Okay, national international sports, military exercise, award, scheme, days, static GK सब कुछ आपको मिलने जा रहा है। स्टार्ट करेंगे with the motivational quote, then फिर बढ़ेंगे आज की इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज की तरफ, देन फिर बढ़ेंगे आज की इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ, फिर लास्ट में मेरे दोस्त हम लोग static gk भी कवर करेंगे, ड्यूरिंग सेशन भी हम लोग static gk कवर करेंगे। सेशन का पैटर्न प्लीज समझिएगा, जो मेरे साथ पहली दफा जुड़ रहा है, तीन दिन सिर्फ मेरे को आप तीन दिन दीजिएगा। तीन दिन में आपको मेरे दोस्त चीजें समझ में आने लगेंगी, बेहतर तरीके से आपको समझ में क्लियर होने लगेंगी, और चौथे दिन तो आपको मोहब्बत हो जाएगी मेरे भाई, आप अपने आप को जुड़ने लगेंगे। बस तीन दिन मेरे को आपको देने हैं। ओके, आज का मोटिवेशनल कोट बड़ा शानदार है, be a warrior not a worrier. Okay, देखो लाइफ में समस्याएं सभी के साथ है, ऐसा कोई नहीं है। जब जन्म होता है तब भी समस्याएं, जब मेरे दोस्त हम लोग अपने अंतिम समय में होते हैं तब भी हमारे जीवन में समस्याएं, और इस जर्नी, अरे मेरे भाई समस्या ही समस्या है, समस्या ही समस्या है। तो जीवन का मतलब ही है, जीवन का आधार ही मेरे दोस्त चैलेंजेस से शुरू होता है, और जीवन का मेरे दोस्त अंत भी चैलेंजेस के साथ ही होता है। तो जीवन मेरे दोस्त चैलेंजेस से भरा हुआ है। कुछ लोग रोकर गुजार देते हैं, कुछ लोग मेरे दोस्त समाधान पाकर गुजार देते हैं, कुछ लोग समाधान की तरफ भागकर मेरे दोस्त अपने चैलेंजेस को पकड़ते हैं, या यूँ कह सकते हैं कि चैलेंजेस को एक्सेप्ट करते हैं और अपने समाधान ढूँढने लगते हैं। मुझे पता है कि मैं गड्ढे में गिर गया, मेरे दोस्त मेरे को ऊपर उठना है, अब मैं पड़ा रहा हूं, अरे भाई मैं तो भैया गिर गया, मैं तो भाई गिर गया, मैं तो भाई गिर गया, मेरे लग गई। अम्मा यार, रोने वाले निन्यानवे, मात्र एक होगा मेरे भाई सौ में से जो समाधान के पीछे भागेगा। आपको उस एक में जाना है, आपको उस एक में मेरे दोस्त बैठना है, आपको उस एक को खुद को बनाना है। मैं फिर एक चीज बोलूंगा, ये 2024 समाधान ढूंढो। 2023 हो जो हो गया, जो हुआ उसे आप बदल नहीं सकते, जो है उसे बना सकते हैं। जो हुआ उसे बदल नहीं सकते, बट जो है उसे बना सकते हैं। और यहां कहूंगा, बीइंग अ भाई, okay, being a family member, being a teacher मेरे दोस्त, being a senior, being a experience person, okay, life आपको बहुत कुछ देगी। लाइफ आपको इतना देगी मेरे दोस्त, समेटा नहीं जाएगा। जीवन में आपको सब कुछ मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको हकदार बनना पड़ेगा, आपको उसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। बी अ वॉरियर, लड़ने की मेरे दोस्त शक्ति पैदा करिए, कैसी भी सिचुएशन हो, चाहे परिवार में हो, चाहे जीवन में मेरे दोस्त वित्तीय तौर पे हो, मानसिक तौर पे हो, आर्थिक तौर पे हो, किसी तौर पे हो मेरे दोस्त, शारीरिक तौर पे हो, बी अ वॉरियर। लड़ना सीखिए, लड़ना सीखिए मेरे भाई। कोई बुखार आने पर रोने लगता है, कोई बड़ी बड़ी बीमारी आने पर नहीं रोने लगता। बी अ वॉरियर, समझ रहे हैं? ये छोटी छोटी चीजें, इन पर फोकस करिए, जीवन कैसे बेहतर नहीं होगा। Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, happy new year, happy new year, happy new year, happy new year. नए साल की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। ये नया साल मेरे दोस्त आपके जीवन में, आपके परिवार में, आपके पूरे इस मतलब कह सकते हैं कि सब कुछ बेहतर लेकर आए। पहले तो मेरे दोस्त स्वास्थ्य प्रायोरिटी है, पहले वो आप उस पर काम करिए, उस पर काम करते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। ओके, स्टार्ट करें। एक बार कमेंट में यार राधे राधे लिख दो। 2024 की शुरुआत है, प्रभु का नाम न लें तो कैसे मेरे दोस्त काम चलेगा। राधे राधे स्टार्ट करते सेशन। और अगर आपको मेरे दोस्त किसी भी हमारे बैच में एडमिशन लेना है, आप मेरा कोड यूज कर सकते हैं Y one six eight, okay, eighty one percent आज डिस्काउंट भी चल रहा है। ये सब आखिरी में सुनेंगे, ठीक है। कंटेंट बहुत ज्यादा, उस पर फोकस करते हैं। Who is the new Director General of CISF, Central Industrial Security Force, जिसको आप केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नाम से जानते हो, इसके नए महानिदेशक के तौर पे किसको नियुक्त किया गया है? और जिनको भी नियुक्त किया गया है वो पहली महिला हेड है, फर्स्ट वीमेन हेड है जिनको कि डायरेक्टर जनरल या फिर मेरे दोस्त महानिदेशक बनाया गया सीआईएसएफ का, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स का। ऑप्शंस को देखिएगा, संतोष झा अभी किसी देश में भारत के राजदूत बनाए गए हैं। Veeta Dani, International Table Tennis Federation Foundation first Indian member, याद आ रहा है कुछ उसकी गवर्निंग बोर्ड में। ओके, सती, सतीश कुमार कालरा, अभी इनका भी अपॉइंटमेंट हुआ है, ठीक है। सी एस राजन, इनका भी अपॉइंटमेंट हुआ है, ये देखेंगे। ओके, यहां पर अपना आंसर है नीना सिंह। नीना सिंह को अपॉइंट किया गया सीआईएसएफ का डायरेक्टर जनरल। कोशिश किया करिए बीच बीच में मेरे साथ रिपीट करते रहा करिए कि हाँ यार सीआईएसएफ की नीना सिंह डायरेक्टर जनरल बन गई। ओके, तो बहुत ज्यादा कनेक्टेड आपको फील होगा। अब जरा ये चार पांच ऑप्शन देखते हैं जो अभी हाल फिलहाल अपॉइंट किए गए। जैसे वीता दानी है, बहन जी को क्या अपॉइंट किया गया? वीता दानी अपनी फर्स्ट इंडियन है इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन में। अब हर एक खेल से संबंधित कोई ना कोई संस्था होती है, जैसे क्रिकेट रिलेटेड आईसीसी है, हॉकी रिलेटेड एफआईएच है, हर तरीके से है, फुटबॉल रिलेटेड फीफा है, वैसे टेबल टेनिस से संबंधित है international table tennis federation. Clear है ना मेरे भाई? इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन, इसकी एक फाउंडेशन है, 2018 में बनी थी, ओके। और इस फाउंडेशन में फर्स्ट इंडियन जिनको इलेक्ट किया गया है, पहले भारतीय जिनको इलेक्ट किया गया है, इनका नाम है वीता दानी। श्रीलंका जिसकी कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरे कोटे, करेंसी है रुपी, ओके, और जिसके साथ भारत की एक्सरसाइज होती है सिलिनेक्स मित्र शक्ति, उसमें भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है, इनका नाम है संतोष झा जी, ओके। अब इन्होंने रिप्लेस किसको किया है? गोपाल बागले साहब को किया है। अब गोपाल बागले कौन है? बागले साहब हाई कमिश्नर बनाए गए भारत के ऑस्ट्रेलिया में। तो बागले साहब को तो भेज दिया बेटा चल ऑस्ट्रेलिया पहुँच ले, और इनकी जगह पे बिठा दिया संतोष झा जी को, ओके। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? Canberra, currency dollar, Australia Canberra dollar. Sri Lanka Sri Jayewardenepura Kotte, currency rupee. सब उंगलियों पे याद करा दूँगा, okay. Chairman of Kotak Mahindra bank, इनका नाम है सी एस राजन। इन साहब ने किनको रिप्लेस किया है? प्रकाश आपटे को, ओके, प्रकाश आपटे। सतीश कुमार कालरा, ये इंटरिम एमडी एंड सीईओ बनाए गए north east small finance bank. छोटा सा सवाल है, जो पहली दफा जुड़े हैं उनसे नहीं, जो बहुत वक्त से जुड़े हैं या मेरे दोस्त पहले से मेरे साथ कनेक्टेड है, north east small finance bank में किस बैंक का मर्जर हो रहा है? फटाफट बताइए, किस बैंक का merger north east small finance bank में हो रहा है? देखो चैट में क्या चल रहा है, okay. Canberra dollar, Gopal high commissioner of India to Australia, okay, well done. मजा आ रहा है? हर एक चीज, एक न्यूज हो गई, उस न्यूज से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज के ऑप्शन, मतलब एक न्यूज उससे रिलेटेड एमसीक्यू, ओके, उससे रिलेटेड ऑप्शंस, फिर ऑप्शंस में भी हम लोगों ने कहीं ना कहीं खेल खेल दिया मेरे दोस्त, जो रिसेंट के अपॉइंटमेंट है उनको डाल दिया, फिर उनके आंसर्स आपके सामने। इजी है, सिंपल पैटर्न है। नेक्स्ट पैटर्न को समझने की कोशिश करना, ओके। तीन दिन चाहिए सिर्फ मेरे को आपके, तीन दिन। New director general of ITBP, Indo Tibetan border police. एक होमवर्क दे रहा हूँ जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन रहा था। CAPF, central armed police force, okay, इसमें टोटल सेवन फोर्सेस आती हैं, सीआरपीएफ भी है, ओके, आईटीबीपी भी है। आपके लिए होमवर्क रहेगा, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर चाहिए आज सभी का, सभी से आंसर चाहिए जो पुराने हैं जो नए हैं, कि सीएपीएफ में टोटल कितनी फोर्सेस हैं, ओके। यहां अपना आंसर है मेरे दोस्त राहुल रसगोत्रा, ओके, इनको आईटीबीपी का हेड बनाया गया है। किनका मेरे भाई? आईटीबीपी का हेड बनाया गया। बहुत बढ़िया, राहुल रसगोत्रा, ओके। अब जरा देखिएगा ऑप्शंस को।
Pramod Agarwal recent appointment. Reuven Azar, कुछ याद आ रहा है? इजराइल, इजराइल, हाँ सर इजराइल तो सर न्यूज में है। ओके, प्रमर, परम सैन, ये भी हाल फिलहाल अपॉइंट हुए हैं। एंड राजीव आनंद, ये तो सुपर इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है, एक बार फोकस करना मेरे दोस्त, देखिएगा। प्रमोद अग्रवाल साहब को Bombay stock exchange, okay, BSE का चेयरमैन बनाया गया है। साहब ने रिप्लेस किया यहां पर एस एस मुंद्रा साहब को। ओके, किनको? एस एस मुंद्रा साहब को। रुबिन अजर इजराइल में भारत के नए राजदूत बनाए गए। अच्छा सर, अभी तो हम लोगों ने देखे थे ऑस्ट्रेलिया में भारत के राजदूत गोपाल बागले, ओके, श्रीलंका में देखे थे संतोष झा। अब एक और राजदूत हमारे को मिल गए यहां पर इजराइल में भारत, इजराइल के भारत में, इजराइल के भारत में, वो भारत के दूसरे देशों में थे, ये इजराइल के भारत में है Reuven Azar, part time member of PFRDA. हर किसी को रेगुलेट करने के लिए कोई ना कोई है, आपको रेगुलेट करने के लिए मां मेरे दोस्त या फिर पिताजी हो गए, ओके, कोई ना कोई, अगर कोई थर्ड पर्सन और रेगुलेट कर रहा हो तो वो एक अलग बात है। हर किसी के लिए एक अलग अलग रेगुलेटरी बॉडी है। फॉर एग्जाम्पल हम बात करें मनी मार्केट के लिए, Reserve Bank of India. For capital market, capital market Security Exchange Board of India SEBI, okay. For insurance sector IRDAI, Insurance Regulatory Development Authority of India, Insurance Regulatory Development Authority of India IRDAI, okay. उसी तरीके से फॉर पेंशन सेक्टर ये एक बॉडी बनाई गई, इसका नाम है PFRDA, Pension Fund Regulatory Development Authority. बात समझ में आ गया, क्लियर हो गया। इस पीएफआरडीए के बोर्ड में पार्ट टाइम मेंबर के तौर पर इलेक्ट किया गया परम सेन, परम सेन, परम सेन, ओके। राजीव आनंद साहब को मैक्स लाइफ इंश्योरेंस का चेयरमैन बनाया गया। इन्होंने अनलजीत सिंह को रिप्लेस किया है, ठीक है, अनलजीत सिंह को। क्लियर है भाई, डन। अनलजीत सिंह को इन्होंने रिप्लेस किया है। Next, who is the new director general of Central Reserve Police Force? केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के नए महानिदेशक कौन है? तीन अपॉइंटमेंट है back to back, CRPF, CISF and ITBP. CRPF में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के नए महानिदेशक कौन बने? फटाफट आंसर करिए यार, हाथ बांध के बैठने से और सिर्फ देखने से काम नहीं चलेगा, थोड़ा पार्टिसिपेशन बढ़ाइए चैट में मेरे दोस्त। हाँ, अभी किसी ने गुड मॉर्निंग कहा हो तो फिर तो मेरे दोस्त बिना देखे हाँ गुड मॉर्निंग टू, मतलब मैंने गुड मॉर्निंग वर्ड बोल दिया, किसी ने कुछ कहा हो तो तुरंत टू कर देते हैं, हाँ? तब नहीं सोचते मेरे दोस्त, भाई ने कुछ बोला तो नहीं कुछ करना है, हम इतना तो मोहब्बत हमसे भी लाजमी है करना बनता है, थोड़ा तो करिए यार। हाँ, अरे हैप्पी न्यू ईयर हो गया मेरे भाई, हो गया new year, happy new year. Anish Dayal Singh, Anish Dayal, Anish Dayal, Anish Dayal, Anish Dayal, okay, Anish Dayal right answer है अपना अनीस दयाल, ओके। अब ऑप्शन देखो, समीर शाह, कोई फिक्की फिक्की में बनाएगा मेरे भाई, FICCI Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry. Kanchan Devi किसी संस्था की पहली वीमेन हेड बनाई गई है। पुनीत विद्यार्थी, ये भी किसी में बनाए गए हैं। अनीश शाह, समीर शाह, अनीश शाह यार फिक्की में बने, फिर समीर शाह किसमें बने? लेट्स सी, देखते हैं। समीर शाह को मेरे दोस्त बीबीसी में बनाया गया, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन, एक भारतीय मूल के व्यक्ति को यहाँ पर नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया, समीर शाह। अनीश शाह बने फिक्की में मेरे दोस्त, federation of Indian chamber of commerce and industry में। इन्होंने रिप्लेस किया सुब्रकांत पांडा को, याद रहेगा, सुब्रकांत पांडा। तो पांडा जी की जगह पर शाह को बिठा दिया गया है, अमित शाह को नहीं मेरे दोस्त, अनीश शाह को। ओके, पुनीत Vidyarthi, rural marketing association of India, इसके नए चेयरमैन बने हैं। इन्होंने रिप्लेस किया है विश्ववर्धन चक्रवर्ती को। आपसे भी पूछ रहा है एग्जामिनर कि भाई तू ये तो पढ़ के जा रहा है rural marketing association of India का अध्यक्ष कौन बना है? मेरे भाई प्लीज इतना और पढ़ ले कि इन्होंने किनका स्थान लिया है, इन्होंने किसको रिप्लेस किया है, मैं इतना भी पूछता हूँ। ओके, तो उसकी इज्जत करिए प्लीज, रिप्लेसमेंट भी याद रखिए। Kanchan Devi ji, first women director general of ICFRE, ICFRE यानी Indian council of forestry research and education, Indian council of forestry research and education. Okay, I hope guys clear होगा। हमारा एक पैटर्न रहेगा जिसमें हम लोग प्रीवियस डे के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज का डिस्कशन करेंगे, उन एमसीक्यूज से प्रीवियस न्यूज को लिंक करेंगे, क्योंकि मेरे दोस्त current affairs अगर एक दिन में हम 10 न्यूज पढ़ रहे हैं, किसी दिन 10 भी पढ़ेंगे, किसी दिन 15 भी पढ़ेंगे, किसी दिन 8 भी पढ़ेंगे, किसी दिन 20 भी पढ़ेंगे, तो जरूरी है उन न्यूज का प्रॉपर रिवीजन करना। Current affairs खेल मेरे दोस्त रिवीजन पे है, कॉन्सेप्ट जो होंगे वो क्लियर करेंगे, बट मैक्सिमम चीजें आपको मेरे दोस्त कनेक्ट करनी होंगी रिवीजन से। रिवीजन नहीं है, जैसे लाइफ में अगर एक्सरसाइज नहीं है तो शरीर बेकार हो जाएगा, current affairs में रिवीजन नहीं है तो मेरे दोस्त अर्थ का अनर्थ हो जाएगा। तो आपको समझना पड़ेगा चीजों को बेहतर करने के लिए जरूरी है आपका मेरे दोस्त कहीं ना कहीं जो प्रयास है उसको बेहतर करना, और बेहतर प्रयास में यह है कि रिवीजन को मेरे दोस्त छोड़ना नहीं है। ओके, तीन सवाल डन, चौथे सवाल पे आते हैं। संतोष झा साहब हैं, ये नए हाई कमिश्नर बनाए गए किस देश में? ये वही रिपीट हो गया, रिपीट क्या हो गया, ये अपने शेड्यूल का पार्ट है मेरे दोस्त, मैंने रिवीजन में कंप्लीट करा दिया। श्रीलंका में भारत के राजदूत बने हैं। अब ये जितने भी देश हैं इन देशों से संबंधित कुछ न्यूज रही हैं, जैसे यूएई न्यूज में रहा, म्यांमार रहा, साउथ कोरिया रहा, इंडोनेशिया रहा। म्यांमार इसलिए न्यूज में रहा था, एक साइक्लोन है इसका नाम है माइचोंग, काफी तूफान देखने को मिला था मेरे दोस्त अभी अपने स्टेट्स में। ओके, तो साइक्लोन माइचोंग की वजह से काफी कुछ मतलब हानि भी हुई थी, लॉस भी हुआ था। ओके, तो यहाँ पर इसका नेम कौन सजेस्ट किया? हर एक साइक्लोन का कोई ना कोई नाम देता है, जैसे मेरा नाम आशीष रखा किसी ने, ओके, आपका नाम मेरे दोस्त हो सकता है मोनिका रखा होगा, हो सकता है मेरे दोस्त किसी का नाम आरना रखा होगा, किसी का नाम छोटू रखा होगा। तो ये कोई ना कोई जो नाम है मेरे दोस्त कौन रखता है, कोई ना कोई नामकरण करता है। इसी तरीके से एक तूफान होता है, एक साइक्लोन होता है, उसका नाम भी कोई ना कोई रखता है। तो साइक्लोन माइचोंग का जो नाम है ये सजेस्ट किया था म्यांमार ने। किसने बेटा? म्यांमार ने। एक नंबर का क्वेश्चन आता, फोकट का आंसर है, फोकट का है। 425 प्रोजेक्ट EOIR, 425 प्रोजेक्ट EOIR एक स्पाई सैटेलाइट है, ये किसकी है? साउथ कोरिया की। अक्सर होता नहीं था आप कुछ लेकर आते हो तो पड़ोसी जरूर लेकर आता है। नॉर्थ कोरिया ने सैटेलाइट लॉन्च करी मलिगयोंग, ओके, ये इसकी पहली स्पाई सैटेलाइट थी। अब साउथ कोरिया का भैया तूने लॉन्च किया तो भैया मेरा भी बनता है लॉन्च करना, तो इसने भी लॉन्च कर दी। तो दोनों की स्पाई सैटेलाइट आपको याद रखनी है, मिलिट्री सैटेलाइट बोलो, स्पाई सैटेलाइट बोलो, दोनों के नाम याद रखना। इंडोनेशिया में अक्सर आपको वॉल्केनो इरप्ट होते हुए दिखते हैं, यानी कि जो वॉल्केनो है ज्वालामुखी फटते हुए दिखते हैं। तो उसमें से एक नाम हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है मेरे दोस्त, इबू वॉल्केनो, ओके, हल माहिरा, ये आइलैंड और याद रख लेना। आई थिंक सो यार पिछले साल का सवाल है, पिछले साल 2023 का ही एक आइलैंड पूछा गया था, पूछा था ये कहां पर है, इस तरीके से। अब आप सोचोगे सर आइलैंड तो स्टैटिक हो गया, सारे आइलैंड याद कर डालें, पॉसिबल है क्या मेरे दोस्त? पॉसिबल है सारे आइलैंड याद कर लोगे? नहीं है ना। आपको कैसे करना पड़ेगा? Static is derived from current affair, जो स्टैटिक है वो current affairs से ही निकला है। आपने स्टैटिक पकड़ा, अलमायरा आइलैंड, ओके, ये कहां पर है? इंडोनेशिया में मेरे दोस्त, यहीं पर एक वॉल्केनो इरप्ट हुआ था। इस तरीके से पकड़ के चलो, स्टैटिक साथ में मेरे दोस्त इस तरीके से लेके चलना है। मोहम्मद अल रामसी, नाम बड़ा प्यारा है इनका, मोहम्मद अल रामसी, ओके, इनको यूएई के हैं, यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात के। इनको वर्ल्ड रेडियो कम्युनिकेशन कॉन्फ्रेंस 2023 रही थी, उसका चेयरमैन नियुक्त किया गया था। I think so guys clear होगा, ओके। अगला सवाल, which country named former navy commander Dong Jun as its new defence minister? Okay, किस देश ने पूर्व नौसेना कमांडर डोंग जुन को अपना पहला नया अपना नया रक्षा मंत्री नियुक्त किया? फटाफट बताइए दोस्तों। सर दुनिया में कुछ भी पॉसिबल है आप ही कहते हैं, तो मैंने कब मना किया मेरे दोस्त? Everything can be happen, okay, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी, आप कुछ भी पा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, ओके। सेशन को यार लाइक वाइक करो यार, थोड़ा शेयर वेयर करो। आज हम लोगों का ना ऑफिशियल हॉलिडे है, ऑफिशियल हॉलिडे, ठीक है, मतलब कल भी था आज भी है, ओके, और फर्स्ट ऑफ JANUARY को फिर भी हम लोग आपके लिए हैं। तो मेरे दोस्त थोड़ा तो यहाँ पर आपकी तरफ से भी अपने लिए बेहतर बनना जरूरी बनता है। अगर हम आपके लिए इतने प्रयास कर सकते हैं तो सोचिए आपको अपने लिए कितने प्रयास करने चाहिए। थोड़ी देर के लिए सीरियस हो जाइए। एक अच्छा शिक्षक हर कोई चाहता है। मैं कहता हूं आईने में खुद को पहले खड़ा करते हैं हम लोग, खुद को बेहतर बनाते हैं, फिर बाकी चीजों से हम लोग कल्पना करेंगे कि वो हमारे लिए बेहतर हो। पहले खुद को बेहतर बनाते हैं। कोशिश किया करिए सुबह उठ के, जैसे धरती को चूमते और कहते हो कराग्रे वस्ते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती करमूले तो गोविंदा प्रभाते कर दर्शनम, उसी तरीके से एक बार मेरे दोस्त मिरर में खड़े हो जाइए और बोलिए खुद से कि आज मुझे अपने लिए कुछ बेहतर करना है।
आज 2024 का पहला दिन है तो मैं बहुत कुछ आपको सिखाऊंगा। और 2024 के 365 दिन, अब तो 364 दिन आखिरी की और बचेंगे हमारे पास, आज तो पहला निकल गया, तो मेरे दोस्त उनको भी बेहतर बनाएंगे, लेकिन जरूरी है आपको सीरियस होना। तो प्लीज यार बी सीरियस। यहां आंसर क्या था अपना? यहां पर है चाइना। चाइना के ये नए डिफेंस मिनिस्टर है, साहब का नाम क्या है? डोंग जुन, डोंग जुन। अब ऑप्शंस देखो, नॉर्वे, बहरीन, इंग्लैंड, जापान, ये सब न्यूज में रहे हैं। सर कैसे न्यूज में रहे? दिसंबर महीने में न्यूज में रहे थे। कैसे रहे थे उसको समझते हैं। इंग्लैंड के फॉर्मर मिस्टर यूनिवर्स, इनकी डेथ हो गई। अब ये इंग्लैंड से थे, इनका नाम है सॉन डेविस। सॉन डेविस, ये नाम याद रखना आपको, Shaun Davis, former mister universe, okay, ये इंग्लैंड से हैं। जेटी सिक्सटी एस ए ये क्या है सर? ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट और most advanced nuclear fusion reactor, okay, world largest and most advanced nuclear fusion reactor, नाम है इसका JT sixty S, it belong to Japan, ये जापान से है, ओके, जापान का है। 2026 का जो वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप होगा ये होगा निंगबो में, निंगबो। अब ये निंगबो कहां पर है सर? ये चाइना में है। कहां पर बेटा? चाइना में। 2024 का जो वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप होगा ये होगा बेटा मनामा में। मनामा कहां है? बहरीन की राजधानी है, ओके, बहरीन की। 2025 का वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप होगा बेटा फोर्डे में, और फोर्डे कहां पर है? नॉर्वे में। बात समझ में आ गई, चीजें क्लियर हो रही है। हमने एक देश तो पकड़ा था यहां पर, वो समझ में आ गया, चाइना न्यूज में रहा। उसके साथ साथ हम लोगों ने देख लिया कि और भी कौन कौन से देश है जो हाल फिलहाल न्यूज में रहे हैं। अगर हम लोग इस तरीके से इस पैटर्न को फॉलो करते हैं तो इससे हमें आसान ये होगा, एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, अच्छा ये मेरे चाचा का बेटा है, अच्छा ये चाचा की, हाँ, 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 कितना कनेक्ट कर लेते हो, अरे ये तो हमारे चाचा की, हम्म, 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 उनका रिश्तेदार है, कैसे कनेक्ट कर लेते हो? सबकॉन्शियस माइंड में एक्टिव रहते हो ना, हर चीज पता है ना आपको, हायरार्की पूरी पता है, दादा पर दादा, उनसे फिर उनके बाबा, उनके बच्चे, ये वो सारी चीजें सब पता है ना। कैसे पता है? कोशिश करी जानने की, हो गया। आपको भी वही करना है, कनेक्ट करो, जितना कनेक्ट करोगे ना उतना बेहतर है। अकेले लेके चलोगे नहीं याद होगा, कनेक्ट करो, एक को दो से, दो से तीन से, तीन से चार से, चार से पांच से, इस तरीके से बढ़ाओ मेरे भाई, आपको खुद ब खुद पता चल जाए कितनी सारी न्यूज है। जैसे चाइना के साथ भारत की एक एक्सरसाइज होती है, इसका नाम है hand in hand, okay, hand in hand. Japan के साथ भारत की एक्सरसाइज होती है सिन्यू मैत्री धर्म गार्जियन सहयोग काइजन, ओके, सिन्यू मैत्री धर्म गार्जियन सहयोग काइजन जिमेक्स। ये सब भारत की किसके साथ, इस देश के साथ एक्सरसाइज है। यूके के साथ भारत की एक्सरसाइज होती है, कौन कौन सी होती है? यूके के साथ होती है भारत की Ajay warrior, okay, Ajay warrior, Konkan Indradhanush, Konkan Shakti, okay, Ajay warrior, Konkan Indradhanush, Konkan Shakti. समझ में आ गया? इस तरीके से कनेक्ट करने की कोशिश करो मेरे दोस्त, आपको मजा आएगा। अब जैसे हेडक्वार्टर की बात करें, एआईआईबी का हेडक्वार्टर कहां पर है, एससीओ का हेडक्वार्टर कहां पर है? सर चाइना में है, चाइना के बीजिंग में है। और अगर यही एनडीबी की बात करें, न्यू डेवलपमेंट बैंक की, तो इसका हेडक्वार्टर चाइना के संघाई में है। चाइना के संघाई में एनडीबी का हेडक्वार्टर है। चाइना से कितनी सारी चीजें लिंक हो गई, बात समझ में आ रही है मेरे भाई? हाँ जी सर क्लियर है, आगे बढ़िए।
Which country's President Javier Milei rejected the invite to join BRICS? Okay, किस देश के राष्ट्रपति जेवियर माइली ने ब्रिक्स में शामिल होने के निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया? अस्वीकार, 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 रिजेक्टेड, रिजेक्टेड, रिजेक्टेड। किसने किया मेरे भाई, फटाफट बताइए। बहुत बढ़िया सर। सीपीआई, डब्ल्यूपीआई, यूपीआई, आईआईपी के नाइन्थ मंथ का डेटा करवा दीजिए। नौ ही महीने क्यों बेटा, बारह महीने का हो जाएगा। ओके, देसी dude with single, one of the best teacher, शुक्रिया मेरे दोस्त। ओके चलिए स्टार्ट करें। Current affairs की बुक इस वीक के अंत तक आ जाएगी। ये अर्जेंटीना बेटा, अर्जेंटीना, ठीक है। अर्जेंटीना की कैपिटल क्या है सर? ब्यूनोस आयर्स, करेंसी पीसो चलती है, ठीक है। इथोपिया कैपिटल क्या है? एडिस अबाबा, करेंसी बिर चलती है। Egypt capital Cairo, currency pound चलती है। सऊदी अरब की कैपिटल है रियाद, करेंसी रियाल चलती है। UAE capital Abu Dhabi, currency दिरहम चलती है। अब ध्यान से सुनिएगा, एक रूल है जिसपे हम लोग काम करते हैं, रूल का नेम है ट्रिपल सी रूल। अब ये ट्रिपल सी रूल क्या कहता है? एक शहर है मेरे दोस्त, आगरा के पास है, फिरोजाबाद। ओके, मुझे पढ़ाने के लिए भेजा गया वहां पर जब मैं अपने संघर्ष के दौर में था, यानी कि शुरुआत में, संघर्ष का दौर तो जीवन में हर समय चलता है, शुरुआत के दौर में था, दो हज़ार सत्रह की बात है जब पढ़ाना ही शुरू किया था। तो हुआ क्या मेरे दोस्त, बच्चे थे वहां पर, जो भी बड़े प्यारे बच्चे थे मेरे भाई, उनके साथ मेरे जनरल, जनरल अवेयरनेस में चार या पांच लेक्चर होते थे, तीन या चार लेक्चर होते थे, तो मैं फ्री हो जाता था वो। लेकिन लेक्चर ऐसे होते थे, एक सुबह छह बजे हो रहा है तो एक रात को साढ़े सात बजे हो रहा है। प्राइवेट कंपनीज में ऐसा ही होता है, मैनेजर से अगर आपकी नहीं बनती है तो फिर आपको वो सुबह और एक आखिरी में लेक्चर देता है, बीच का दिन वो आपका खाली रखता है क्योंकि आपकी नहीं बनती है, <laughs> समझ रहे हैं। तो वहीं पर दौर ऐसा था मेरे दोस्त, इनिशियल डेज थे, शुरुआत के दिन थे, तो पहुंचे थे, फिर धीरे धीरे जैसे जैसे बातें होने लगी, बनने लगी, तो फिर क्लासेस भी थोड़ी इस तरफ आने लगी, <laughs> फिर या तो सुबह होती थी या तो शाम होती थी। लेकिन जब शुरुआत का दौर था तो वहां गए, तो हुआ क्या वहां पर एक चीज मैंने देखी कि बच्चे क्या है, ग्रुप स्टडी नहीं करते थे, वो सिर्फ क्या करते थे, बैठ के आते थे, पढ़ते थे, चले जाते थे। तो मैंने एक काम किया, मैंने कहा एक काम करो, मैं भी खाली रहता हूं चार पांच क्लासेस के बाद, बारह एक बजे के बाद तुम लोग भी एक काम किया करो, आ जाया करो। तो वो लोग बच्चे आने लगे। तो उस टाइम अपन भी ये था कि चलो एक आध एग्जाम अपन भी क्रैक कर लेंगे, ठीक है, मन लगा रहता था। तो तैयारी उनके साथ बैठ के शुरू की करना। तो उनके साथ जब तैयारी शुरू करी तो उस दौर में static gk की बड़ी वर्थ थी, अब तो थोड़ा थोड़ा कम हो गया static gk, ओके। तो उस टाइम क्या था, static gk बहुत पूछा जा रहा था एग्जाम में, पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन, एसबीआई में एक बार पंद्रह क्वेश्चन भी आए थे, static gk के क्वेश्चन आए थे। तो मैंने सोचा क्यों ना पढ़ा जाए उनके साथ बैठ के, तो वो भी पढ़ते थे, हम भी पढ़ते थे, तो हम लोग आपस में एक दूसरे को टास्क देते थे, <clears throat> मैं उनके साथ एक स्टूडेंट के तरीके से। तो तब मेरे दोस्त हम लोगों ने एक कैपिटल करेंसी याद करना शुरू किया।
अब कैपिटल करेंसी याद कर रहे थे कैसे, जो देश न्यूज में रहे थे उनको, सिर्फ हर किसी देश को हमारा कोई लॉजिक नहीं था याद करने का, ठीक है, हर एक देश जो न्यूज में चल रहा है सिर्फ उसको। तो अब हमने ऐसे लिख लिया था एक दिन अर्जेंटीना। अब यार याद करें तो याद हो नहीं, अब अर्जेंटीना कैसे ट्रिक से याद करें, तो फिर हम लोगों ने ऐसा बनाया कि अब उसके बगल में लिखो ब्यूनोस आयर्स, करेंसी लिखो पीसो, ओके, और ऊपर लिख दिया था कंट्री कैपिटल करेंसी। अब कंट्री कैपिटल करेंसी को ट्रिपल सी इसलिए बोलते हैं क्योंकि तीनों का पहला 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 अल्फाबेट उठा लिया। और इसमें हम लोगों ने क्या किया मेरे दोस्त, इस तरीके से पढ़ना शुरू किया कि जब भी कभी भी कोई देश आएगा तो उसकी राजधानी और मुद्रा साथ में बोलेंगे। अर्जेंटीना ब्यूनोस आयर्स पीसो, जैसे मेरे से आप बोलते हो ashish gautam sir, ओके, या तो सर बोलते हो या तो गौतम बोलते हो, आशीष बोलते हो, लेकिन पूरा नाम क्या, ashish gautam sir. अच्छा लग रहा है ना बोलते हुए ashish gautam sir. ऐसी इसी तरीके से आपको ये भी पूरा ही पढ़ना है। Okay, Argentina Buenos Aires peso, Ethiopia Addis Ababa birr, okay, Egypt capital currency, capital Cairo currency pound हो गई, सऊदी अरब कैपिटल रियाद रियाल हो गई, okay, UAE capital Abu Dhabi दिरहम हो गई। मुझसे पूछोगे ना डेढ़ सौ एक सौ साठ मेरे दोस्त याद होंगी, ठीक है, लेकिन बहुत बड़ा कीर्तिमान नहीं है याद करना, ये कोई माइलस्टोन नहीं है। जो रेलेवेंट है उनको पढ़ना है, जो न्यूज में चल रही है उनको पढ़ना है, हमें बस उस तरीके से लेके चलना है, अनावश्यक स्टैटिक भी नहीं पढ़ना है, हमें उतना ही पढ़ना है जो हमारे लिए रिलेवेंट है। तो आपको क्या करना है कि जो भी देश है उसकी कैपिटल, उसकी राजधानी, उसकी मुद्रा मेरे दोस्त साथ में पढ़ेंगे, ये रूल याद रहेगा। इतना काम करोगे, आज कोई भी पांच डिसाइड करो, कोई भी पांच डिसाइड, दो दिन का टाइम लो उनको याद करने के लिए। ऐसा नहीं कि रटो बैठो, ऐसा नहीं कि पूरे टाइम रटते रहो बैठते रहो, नहीं, जब पढ़ने का मन हो, जब पढ़ रहे हो तभी रिवाइज कर लो, बिना रटे याद हो जाएंगी, बिना रटे, सिर्फ फ्लो फ्लो में याद हो जाएंगी। छोटी छोटी चीजें, इनका ध्यान आपको देना है। और उन बच्चों के साथ बैठ के नेशनल पार्क्स भी याद हो गए थे, बांधवगढ़ कान्हा, माधव पन्ना, पेंच, फॉसिल, सतपुड़ा, वन विहार, कूनो, ये सब याद हो गए थे, ठीक है। कोई पूछेगा सर कर्नाटक में कौन सा है, अंसी, बंदीपुर, बनरघट्टा, कुदेरमुख, नागरहोल। असम में कौन सा, दिब्रू साइखोवा, काजीरंगा, मानस, नामेरी, ओरेंग, राय, रायमोना, देहिंग, पटकई, सात हैं। ये सब याद हो गए थे बेटा। कैसे? फ्लो फ्लो में सारी चीजें, मेहनत करते रहो, लगातार मेहनत जरूरी है। एक दिन के प्रयासों से सफलता नहीं मिलती, लगातार प्रयासों से सफलता मिलती है। नंदनकानन जूलॉजिकल नेशनल पार्क है, ये किस स्टेट में, फटाफट बताइए। नंदनकानन जूलॉजिकल नेशनल पार्क किस स्टेट में है मेरे भाई? सर आरआरबी रियो पीओ का रिजल्ट आने वाला है, फिलहाल सब ब्लैंक चल रहा है। क्यों ब्लैंक चल रहा है? सब बढ़िया चलेगा। ओके, आज थोड़ा लग सकता है आपको कि मेरे साथ, अ, बातें ज्यादा हो रही हैं, कल शायद आपको लगेगा कि कंटेंट बहुत ज्यादा है। ओके, उड़ीसा, अब यार यहां पर ना नेशनल पार्क्स में कनेक्ट करूंगा, उड़ीसा से संबंधित है नंदनकानन जूलॉजिकल नेशनल पार्क, यहां पर चीता आएगा, यहां पर टाइगर आएगा, इस तरीके की न्यूज रही थी, तो ये न्यूज में आ गया, तो स्टैटिक ऐसे क्वेश्चन आ सकता है। अब उड़ीसा में और कौन कौन से नेशनल पार्क से भीतरकनिका, सिमलीपाल, नंदनकानन जूलॉजिकल नेशनल पार्क। ओके, राजस्थान में कौन कौन से, केवलादेव, रणथंभौर, सरिस्का डेजर्ट, दर्रा। ओके, तमिलनाडु में कौन सा है, मलाई।
याद है ना मलाई? असल में आई लव मिल्क, ओके, दूध आपको भी पसंद होगा, मुझे भी पसंद है, बट सर्दियों में मलाई का दूध बढ़िया लगता है। शादी पार्टीज में जाते हैं तो हम अलग से मलाई डलवाते हैं। क्यों? क्योंकि यार हमने ना शुरुआत जब की थी ना, तब हाइपोथेटिकली मान लेते हैं तमिलनाडु से शुरुआत की थी दूध पीने की, और वहां पर दूध जो मिलता है वो मलाई का मिलता है। सर क्या मतलब है इसका? मुदुमलाई, अन्नामलाई, ओके याद रहेगा। ये दोनों नेशनल पार्क आपके कहां पर है? तमिलनाडु में। Guindy, Mudumalai, Annamalai, okay, gulf of Mannar marine and Mukurthi Palani hills, याद हो गया सर? कैसे याद नहीं होगा। क्लाउडेड राजबरी ये त्रिपुरा में है। Sikkim single national park Kanchenjunga, Keoladeo Ranthambore, Sariska, Sariska desert Darra ये आपके राजस्थान में। उड़ीसा भीतरकनिका, सिमलीपाल, नंदनकानन जूलॉजिकल नेशनल पार्क। एक बार फटाफट से मेरे दोस्त पढ़ दीजिए इसको, फटाफट से बोल बोल के पढ़ दो यार, क्या दिक्कत है? घर पे क्या दिक्कत है? घर पे तो सब अपने ही है, क्या पता अंकल आंटी को भी दो चार नेशनल पार्क से याद हो जाए। RRB clerk result link available, आराम से देखना, शाम तक रिजल्ट आएगा। सर पैसे दे दो, पार्टी करनी है। बेटा गुड़गांव आ जाओ, साथ में पार्टी करेंगे। किसके साथ पार्टी करनी है? हाँ, बताओ किसके साथ पार्टी करनी है? नेक्स्ट, अगला, which state government has expanded the scope of Biju Swasthya Kalyan Yojana? राज्य सरकारों की योजनाओं से क्वेश्चंस आते हैं, राज्य सरकारों की योजनाओं के बारे में पूछ लिया जाता है कि ये किस राज्य की योजना है या फिर इसका क्या पर्पज है। अदरवाइज मेरे दोस्त आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम को ज्यादा पढ़ने की जरूरत है। किस राज्य सरकार ने बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना का दायरा बढ़ाया है और राज्य का नाम है बीजू से तो आप कनेक्ट कर सकते हो उड़ीसा। ओके उड़ीसा। नेक्स्ट, ये कुछ एक स्टेट न्यूज में रहे। अब जैसे कोई भी स्टेट न्यूज में होगा ना, हम उस, उस स्टेट को भी कवर करके चलेंगे, ठीक है। उसके अलावा भी और स्टेट कवर करके चलेंगे। जैसे the hump world war two museum, ये कहां पर है? पासीघाट में। अब ये पासीघाट कहां पर है सर? ये अरुणाचल प्रदेश में है। दस दिन का अभी हॉर्नबिल फेस्टिवल रहा था नागालैंड में। एग्जामिनर बड़ा स्मार्ट है, उसने ये पूछा था कितने दिन का होता है ये फेस्टिवल? दस दिन का, टेन डे हॉर्नबिल फेस्टिवल। इसी से संबंधित एक और है, नाम इसी से लिखेंगे, पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल, ये अरुणाचल प्रदेश का है। ये एनटीपीसी में क्वेश्चन आया था, काफी लोग गलत करके आए थे क्योंकि उनको लगा था hornbill festival belongs to Nagaland, but उनको ये नहीं पता था कि Pakke Paga hornbill festival is belong to Arunachal Pradesh. Okay, तो ये छोटी छोटी चीजें ध्यान रखनी है। जो हॉर्नबिल फेस्टिवल रहा था अभी हाल फिलहाल नागालैंड में रहा था, उसमें यूएस और जर्मनी और कोलंबिया ये पार्टनर कंट्री थे। और दोस्त पार्टनर स्टेट कौन सा था? असम था। ये आपको याद रखने, पार्टनर कंट्री कौन सा, पार्टनर स्टेट कौन सा।
असम के साथ अभी न्यू डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने समझौता किया है। अब डेयरी अगर एग्रीमेंट कर रहा है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड तो किसके लिए करेगा सर? होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए डेयरी सेक्टर के। तो यहाँ पर डेयरी सेक्टर के डेवलपमेंट के लिए एनडीडीबी और असम सरकार के बीच में एक समझौता रहा था। लकाडोंग टर्मेरिक, कल आरबीआई असिस्टेंट में जीआई टैग से क्वेश्चन भी आया था। ओके, लका, लकाडोंग टर्मेरिक, टर्मेरिक मतलब हल्दी की बात हो रही है, इसको जीआई टैग दिया गया, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया गया। It belong to Meghalaya. Okay, India का एटी फोर्थ चेस ग्रैंड मास्टर कौन है सर? वैशाली रमेश बाबू है। Vaishali Ramesh Babu is from which state? She is from Tamil Nadu. Okay, Tamil Nadu याद रहेगा। हाँ जी सर। तेलंगाना के मुख्यमंत्री बने, इनका नाम है अनुमूला रेवंत रेड्डी। इनसे संबंधित एक क्वेश्चन भी अभी कौन बनेगा करोड़पति में पूछा गया था, और बंदा इतना होशियार था कि उसको उसका आंसर नहीं पता था, तो उसने एक लाइफलाइन भी यूज कर ली थी। ओके, काश वो हमारा सेशन देख रहा होता। गवर्नर की बात करें बेटा यहाँ के तमिलिसाई सौंदरराजन। ठीक है, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। Arunachal Pradesh the hump world war two museum Pasighat में। ओके, दस दिन का हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में, पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश में। US Germany Colombia partner country रहे थे, पार्टनर स्टेट कौन रहा था? असम रहा था। असम का एनडीडीबी के साथ एक समझौता हुआ था डेयरी सेक्टर के डेवलपमेंट के लिए। मेघालय का एक लगाडोंग मतलब लकाडोंग टर्मेरिक जिसको जीआई टैग दिया गया है, बिलोंग टू मेघालय। इंडिया का eighty fourth chess grand master Tamil Nadu से, इनका नाम है वैशाली रमेश बाबू। ओके, तेलंगाना के मुख्यमंत्री का नाम है अनुमुला रेवंत रेड्डी, गवर्नर का नाम है तमिलिसाई सौंदरराजन, तमिलिसाई सौंदरराजन। नेक्स्ट यार, what is the interest rate for Sukanya Samriddhi account scheme for the first quarter of 2024? मतलब ये कह रहे हैं कि देखो हर, हर क्वार्टर में, क्वार्टर मतलब होता है बेटा तीन महीने। ओके, 2024 की बात करते हैं। 2024 का पहला क्वार्टर है जनवरी, फरवरी और मार्च। हर बार जो स्मॉल सेविंग स्कीम होती है ना, उनके लिए इंटरेस्ट को रिव्यू किया जाता है, मतलब उसमें जो इंटरेस्ट रेट चल रहा है उसको रिव्यू किया जाता है क्वार्टरली, हर तीन महीने पे। ओके, तो ये कह रहे हैं कि भाई इस योजना में जो इंटरेस्ट रेट था पहले आठ प्रतिशत था, एट परसेंट था, अब इसको हमने बढ़ा दिया, बढ़ाकर कितना कर दिया है, एट पॉइंट टू परसेंट कर दिया है। तो राइट आंसर बनेगा अपना एट पॉइंट टू परसेंट, ये ऑप्शन नंबर वन। यही सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में भी इंटरेस्ट रेट है, मतलब एक योजना है सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, और ये भी अभी न्यूज में रही थी, इसमें भी एट पॉइंट टू परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है, और सेम इंटरेस्ट मेरे दोस्त सुकन्या समृद्धि स्कीम में भी मिल रहा है। क्लियर है? Option number one is right answer. Done. ये योजनाएँ हैं, जैसे ये हमारा देखेंगे आप एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ये बारह अब ये बारह के बारह के इंटरेस्ट रेट याद नहीं करने, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बनता है senior citizen saving scheme, okay, national saving certificate, public provident fund, Kisan Vikas Patra, Sukanya Samriddhi account scheme. 1 January 2024 से लेकर 31/3/2024 तक, यानी कि JANUARY 2024, मतलब 2024 वर्ष के पहले क्वार्टर में इंटरेस्ट रेट है। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में है 8.2%, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में है 7.7, okay, public provident fund scheme मेरे दोस्त 7.1 हो गया, किसान विकास पत्र में 7.5 हो गया एंड सुकन्या समृद्धि स्कीम में 8.2% हो गया। कोई दिक्कत? समझ में आ गया? क्लियर हो गया बेटा? राधे राधे सर, राधे राधे भैया, ऑल डन। लगता है लोग रात को ज्यादा पार्टी कर लिए, नंबर अभी बड़े कम दिख रहे हैं, कोई नहीं, बढ़ जाएँगे। अब इस योजना के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। वैसे तो अगर आपको ये योजना जाननी है तो आप लिखेंगे यूट्यूब पे Sukanya Samriddhi scheme by Ashish Gautam. क्या लिखेंगे? Sukanya Samriddhi scheme by Ashish Gautam. <clears throat> YouTube पे आपको वीडियो मिलेगी, इस वीडियो को आप देख लेना। ओके, इस योजना में होता क्या है कि आपके घर में अगर मेरे दोस्त लक्ष्मी का जन्म हुआ है, ठीक है, आपके घर में अगर मेरे दोस्त बिटिया का जन्म हुआ है तो आपके लिए ये योजना है, बेटों के लिए नहीं, बिटिया के लिए योजना है। इसमें कहा गया है कि फॉर एग्जांपल मैं अपनी बात कर लेता हूं, मेरे को दोस्त एक बिटिया का जन्म हुआ है, उसका नाम है आरना। ओके, अब आरना कहती है पापा मेरे लिए आप न्यू ईयर पे क्या कर रहे हो? मैंने कहा बेटा मैं तेरे लिए न्यू ईयर पे senior citizen sorry Sukanya Samriddhi scheme के तहत अकाउंट ओपन करूँगा। अब इस अकाउंट में होता क्या है? मैंने कहा बेटा इस अकाउंट में ये होता है कि मिनिमम मैं ढाई सौ रुपए तक इन्वेस्टमेंट कर सकता हूँ सालाना, और मैक्सिमम मैं तेरे नाम से डेढ़ लाख रुपए डाल सकता हूँ। कहती पापा वाओ बहुत बढ़िया स्कीम है। मैंने बेटा और बढ़िया कैसे है वो देखो, इसमें ना पापा कुछ इंटरेस्ट विंटरेस्ट भी मिलता है। मैंने बताया कि बेटा अब इसमें 8.2% इंटरेस्ट मिलता है, और 8.2 इंटरेस्ट मिलता ही है, एक सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है, एक तो सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम है और एक इसमें सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है। इस स्कीम का फायदा ये होता है कि जब भी आप अपनी ग्रॉस इनकम कैलकुलेट करते हैं टैक्स पे करने के लिए जब आपका टैक्स कैलकुलेट हो रहा होता है तो आप जब ग्रॉस इनकम कैलकुलेट करते हैं तो ग्रॉस इनकम में कुछ छूट मिल जाती है आपको इनकम टैक्स एक्ट का एक सेक्शन एटीसी उसके तहत। एटीसी में टोटल डिडक्शन दी गई है डेढ़ लाख रुपए की, और वो जो डिडक्शन है आप अगर सुकन्या समृद्धि स्कीम में इन्वेस्टमेंट करते हैं, ओके, तो आपको क्लेम मिल सकता है, मतलब आप एटीसी के लिए एलिजिबल बनते हैं अगर आप इस योजना में इन्वेस्टमेंट करते हैं। बात समझ में आ गई? बहुत छोटे छोटे पॉइंट, इनको ध्यान देना है। सर कितनी बेटियों तक एलिजिबल है, कितने अकाउंट खुलवा सकते हैं? आपकी पहली बिटिया का जन्म हुआ, ओके, वो एलिजिबल है, उसके लिए आप अकाउंट खुलवा सकते हैं। आपके घर में मेरे दोस्त दूसरी बिटिया का जन्म हुआ, उसके लिए एलिजिबल है। तीसरी बिटिया का जन्म हुआ, नहीं, सिर्फ फर्स्ट टू बेबी के लिए। ओके सर, अगर पहली बार में ट्विंस हो गए, दोनों एलिजिबल हैं, वो तो है ये रूल। लेकिन सर अगर पहली बिटिया का जन्म हुआ, फिर उसके बाद ट्विंस हो गए, फिर उस केस में क्या है सर, फिर तीनों एलिजिबल है यहां पर। फाइन, समझ में आ रहा है? 21 साल तक इस अकाउंट में पैसा जमा होता है, सॉरी 21 साल इसका मैच्योरिटी पीरियड है। वैसे तो अकाउंट में 15 साल तक पैसा जमा होता है मेरे भाई, 21 साल में मैच्योर होगा। लेकिन इसमें कहा गया है कि अगर बिटिया की एज 18 वर्ष हो जाती है, ओके, तो उसके लिए आप आइदर स्टडी और मैरिज, उसकी शादी के लिए या तो उसकी पढ़ाई के लिए, इसमें से 50% मनी विड्रॉ कर सकते हैं। वैसे तो अकाउंट के, ये बच्ची की उम्र नहीं, अकाउंट के 21 साल होने के बाद ही आप अकाउंट से पैसा निकाल सकते हैं। मैच्योरिटी पीरियड 21 ईयर है। लेकिन बोला गया है कि अगर इस दौरान अकाउंट के 21 साल होने के दौरान बच्ची की उम्र अगर 18 वर्ष हो जाती है तो उसकी पढ़ाई के लिए, उसकी शादी के लिए आप 50% विड्रॉ कर सकते हैं। सर कौन सी बच्ची एलिजिबल है जिसकी उम्र 15 वर्ष है, 12 वर्ष है, 14 वर्ष है? नहीं, वही बच्ची एलिजिबल है जिसकी उम्र 10 वर्ष तक है। 10 वर्ष से ज्यादा उम्र की बच्ची इसमें एलिजिबल नहीं है। ओके, बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई। कोई भी डाउट हो इस कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपके घर में आपके रिश्तेदार के यहाँ या आपके पड़ोसी के यहाँ बिटिया का जन्म हुआ है तो प्लीज उनको एक बार सजेशन जरूर दीजिए। लोग अवेयर नहीं होते, उनको अवेयर करिए कि सर बहुत नॉमिनल अमाउंट भी इन्वेस्ट कर सकते हैं और अच्छा खासा अमाउंट भी आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, बट एटलीस्ट इन्वेस्ट जरूर करिए। ओके डन, क्लियर है भाई? डन। सर ये तो बिटिया के साथ पार्शियलिटी है, इट्स नॉट फेयर। भाई इतना भावुक मत हो अब, ठीक है। नेक्स्ट, फाइनेंस मिनिस्ट्री का department of economic affair, finance ministry में बहुत सारे डिपार्टमेंट है, उसमें एक है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर। उसने इंडिया के जीडीपी ग्रोथ रेट का अनुमान लगाया है। उसका कहना है कि फाइनेंशियल ईयर 23-24 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट इतने प्रतिशत रहेगी। सवाल है कितने प्रतिशत रहेगी, तो जवाब है यहां पर 6.5% रहेगी, 6.5%। ओके, इंडिया के 8 कोर सेक्टर हैं, 8 जो कोर सेक्टर है उनका नवंबर में आउटपुट में कितना ग्रोथ देखने को मिला था। जो भी ग्रोथ देखने को मिली थी ये छह महीने के न्यूनतम स्तर पर थी, सिक्स मंथ लो। कितनी आउटपुट ग्रोथ देखने को मिली थी? 7.8%। Okay, 7.8%। Next, life insurance corporation of India ने अपनी हिस्सेदारी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड में कम कर दी है, 11.70% से घटाकर कितनी कर दी? 9.61%। Okay, option number third right answer बनेगा, 9.617%। ओके, अब बढ़ते हैं आज की पहली और इंपॉर्टेंट न्यूज पे। पहली news belong to Hardeep Singh Puri साहब। हरदीप सिंह पुरी साहब ने एक नेशनल स्ट्रीट फूड फेस्टिवल इसको नई दिल्ली में इनॉग्रेट किया था। आप लोगों को स्ट्रीट फूड पसंद है सर? कैसे पसंद नहीं है? कल न्यू ईयर पे हम लोग शाम को गए थे, हमने मोमोज खाए, हमने नूडल्स खाए, ओके, हमने गोलगप्पे खाए। सर गोलगप्पे में हमने एंड में वो मीठा वाला पूरी वाली पापड़ी भी ली, ओके सर। उसके अलावा भी हम लोगों ने डोसा खाया, चाउमीन खाई, मैगी खाई और बहुत सारी चीज़ें, इडली खाई, बड़ा पाव, छोटा पाव, ठीक है, लंबा पाव, मेरे भाई सारे पाव हम लोगों ने खाए थे। ऐसी कोई भी चीज़ नहीं थी जो हमने छोड़ी हो। फिर भी पेट नहीं भरा तो सर हमने मोमोज और एक दो प्लेट करवा लिए, और नहीं भरा सर तो और फिर हम लोगों ने लिट्टी चोखा, बाटी चोखा, सारे सारे चोखा लगा लिए। फिर बहुत सारी चीज़ें तुम लोग खाते रहे, ठीक है। ये सब कहाँ से खाते हो सर? स्ट्रीट वेंडर्स के पास जाके। तो स्ट्रीट वेंडर्स, जैसे आपका मन करता है मेरे दोस्त बेहतर खाने का, उनका भी मन करता है बेहतर बनाने का, जिससे कि लोग उनके पास आए, ओके। तो उन स्ट्रीट वेंडर्स के विकास के लिए भी कहीं ना कहीं सरकार उनके डेवलपमेंट के लिए भी काम करती है। उस डेवलपमेंट में ही एक नेशनल स्ट्रीट फूड फेस्टिवल है, ये नई दिल्ली में लगाया गया था, इन्हीं के विकास के लिए, इन्हीं के डेवलपमेंट के लिए, ओके। अब यहाँ पर सवाल यह है कि एग्जामिनर क्या पूछ सकता है? एग्जामिनर पूछ सकता है किसने इनॉग्रेट किया था? तो अपने जो हाउसिंग और अर्बन अफेयर मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी साहब, उन्होंने इनॉग्रेट किया था। कहां पर इनॉग्रेट किया? तो नई दिल्ली में इनॉग्रेट किया था। Clear guys, done, all okay. ये national association of street vendors of India, ये जो NASVI है, national association of street vendor of India, इसके द्वारा इसको नई दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया था। एग्जामिनर अक्सर पूछ लेता है इस इवेंट को किसने ऑर्गेनाइज किया, तो इन्होंने किया था। इसके अलावा जो फेडरेशन है इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठानवे में पटना स्थित है। 2003 में इसने रजिस्ट्रेशन कराया था सोसाइटी, या इसका रजिस्ट्रेशन हुआ था सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के तहत। तो ये रीड कर सकते हो सारे पॉइंट, ओके। अपने लिए सुपर इंपॉर्टेंट है वेन्यू किसने इनॉग्रेट किया था, किसने ऑर्गेनाइज किया था। फाइन, डन। अब एक योजना इसी से संबंधित जिसके बारे में चर्चा भी की गई थी, सिर्फ चर्चा थी तो इसलिए ज्यादा मैंने लिखा नहीं है। योजना का नाम है प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना, ओके। क्या नाम है? प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना। सर इस योजना में क्या है? असल में वो वक्त याद करिए कि मोदी जी जब को जब मोदी जी जब भी रात में आते हैं ना आठ बजे, तो दिल की धड़कनें बढ़ जाती हैं। मित्रों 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 कर करके मेरे दोस्त वो मित्रता निभा देते हैं।
एक बार नोटबंदी की थी, एक बार आके कहते हैं कि हमारे देश में लॉकडाउन लग रहा है। अब जब लॉकडाउन लगा तो सबसे ज्यादा इंपैक्ट किस सेक्टर पे हुआ? सर सभी सेक्टर्स पे हुआ, तो कोई स्पेसिफिक नहीं, बट फिर भी थोड़ी देर के लिए अगर हम लोग समझें, उन लोगों की बात करें जो सरकारी कर्मचारी है, उनकी सैलरी पे तो इंपैक्ट आया नहीं। चलो प्राइवेट कंपनीज ने एक कट लगाया मेरे दोस्त कितना परसेंट उतना परसेंट, सोचिए एटलीस्ट फिर भी सैलरी लोगों की आ रही थी, ओके, या फिर उनके पास कुछ ना कुछ रिजर्व के तौर पे था, उनके सेविंग्स के तौर पे था, उन्होंने अपने जीवन यापन के लिए, आजीविका के लिए कुछ ना कुछ बेहतर करने के लिए मेरे दोस्त बचा रखा था, ओके। लेकिन उन लोगों की सोचिए जो एक रोड साइड मेरे दोस्त कोई मूंगफली बेच रहा है, ओके, कोई पान गुटखा का स्टॉल लगा के बैठा है, कोई छोले कुलचे की स्टॉल लगा के बैठा है, कोई मेरे दोस्त छोले भटूरे की स्टॉल लगा के बैठा है। मोदी जी ने बोल दिया लॉकडाउन मतलब लॉकडाउन, इन सब का आजीविका बंद हो गई, इनका घर कैसे चलेगा? इनका तो मैक्सिमम लोगों का हिसाब ही रहता है कि आज कमाएँगे, शाम को मेरे दोस्त रोटी तब बनती है जब कहीं ना कहीं पूरा दिन कुछ ना कुछ कमा के ले जाते हैं। ऐसा होता ही नहीं होता। हाँ जी सर, सरकार तब उनके लिए एक योजना लेकर आती है, उसका नाम है पीएम स्वनिधि योजना। पीएम स्वनिधि योजना को जून 2020 में इसको लॉन्च किया गया था। इस योजना में इन्होंने कहा कि हम आपको लोन देंगे दस हजार रुपए का ऋण, दस हजार का, कितने का? टेन थाउजेंड का। ये आपको बारह महीने में पे करना है। अगर टाइमली रीपे कर दिए ना मेरे भाई, सात परसेंट का ब्याज में भी छूट ले लेना, इंटरेस्ट सबवेंशन। अगर ये बारह महीने में आपने यानी टाइमली अर्ली रीपेमेंट कर दिया, या तो समय से या तो समय से पहले, आपको ब्याज में सात परसेंट का छूट भी मिलेगा। हंड्रेड रुपीज हम आपको कैशबैक करेंगे अगर आप डिजिटल पेमेंट करते हैं, डिजिटल ट्रांजेक्शन करते हैं, per month hundred rupees cashback, तो बारह सौ रुपए पर मंथ मेरे दोस्त, मतलब बारह सौ रुपए per year, not per month, yearly, सौ गुणा बारह, बारह सौ आपको वापस हो जाएगा, ओके, कैशबैक भी मिलेगा। तो ये सरकार ने इस योजना को लॉन्च किया था। इसमें एक चीज और बोली थी कि ये विदाउट कोलेट्रल रहेगा। विदाउट कोलेट्रल का मतलब समझते हो? जैसे कि अगर मैं किसी bank में गया, मैंने कहा भाई मेरे को लोन चाहिए, तो वो कहता है कि भाई लोन चाहिए, जानना पहचान, तू मेरा मेहमान, ऐसा कैसा मैं तेरे को लोन दे दूँगा, कुछ है तेरे पास गिरवी रखने के लिए? मैंने कहा नहीं है मेरे पास कुछ गिरवी रखने के लिए। कहता पहली फुर्सत में निकल। मैंने क्यों निकल? निकल, पहली फुर्सत में निकल मेरे भाई, क्यों? क्योंकि तेरे पास कुछ भी नहीं गिरवी रखने के लिए। जब तेरे पास कुछ होगा गिरवी रखने के लिए, मॉर्गेज करने के लिए, तब जाके मेरे दोस्त तेरे को मैं लोन दूँगा, ठीक है। वो याद है मदर इंडिया मूवी, माँ के कंगन गिरवी रखे गए थे, तब जाके पैसा दिया था वो जो लाला होता है उसने, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पर bank है मेरे दोस्त, फ्री में फोकट में पैसा नहीं देता, कुछ गिरवी रखना पड़ता है। वैसे ही यहाँ पर सरकार कहती है कि देखो यार अभी दस हजार के लोन के लिए कैसे से गिरवी रखवाएँगे, ये बेचारे क्या रखेंगे, विदाउट कोलेटरल विदाउट सिक्योरिटी इनको लोन मिलेगा, ओके। इस लोन की लिमिट बीस हजार हो गई, दस हजार से बीस हजार। अगर उन्होंने ये लोन टाइमली रीपे कर दिया, आप एलिजिबल हो जाते हो बीस हजार के लिए। अगर ये भी टाइमली रीपे कर दोगे तो आप लोन के लिए एलिजिबल होते हो पचास हजार के लिए। समझ में आ गया? इस योजना में एक चीज और याद रखनी है, इसकी एक लास्ट डेट है जो कि बढ़ा दी गई है। अपने होमवर्क में लिखिए पीएम स्वनिधि योजना लास्ट डेट, पीएम स्वनिधि योजना सीएपीएफ के बारे में पूछा एक सवाल, एक सवाल ये है पीएम स्वनिधि योजना की लास्ट डेट मेरे दोस्त। सर ये इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट है।
क्लियर भाई? मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है, क्लियर हो रहा है, मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? एक बार लिख दो यार मेरे दोस्त कमेंट सेक्शन में, वो जो नहीं स्माइली आती ना, दिल निकल रहे होते हैं, आँखों से दिल निकाल देते हो तुम लोग, बड़े खिलाड़ी हो। मेरे माँ के पास सोने के कंगन ही नहीं है बेटा, सीरियसली बोल रहा है तो एलिजिबल तुम हो इतने कि तुम माँ को दिला सकते हो, और भावनाओं में अगर बोल रहा है तो ब्लॉक हो जाओगे, फालतू बकवास मत करो। टीम बहुत एक्टिव है इस टाइम पर, न्यू ईयर पे मेरे दोस्त। David Warner announce retirement from one day international test cricket, nice. PM ला स्वनिधि लास्ट योजना जो है दिसंबर 25 2024, ये क्या डेट बोली है? Thank you sir Neha Singh, nice teaching style, शुक्रिया बेटा, शुक्रिया शुक्रिया है। ये दिल दिल चीर के देख तेरा ही नाम होगा, करंट अफेयर, करंट अफेयर और करंट अफेयर होगा। ओके नेक्स्ट, जय जगन्नाथ। ओके राधे राधे। जगन्नाथ टेंपल ने एक अभी फेस्टिवल है मेरे दोस्त, इसका नाम है गोले मेला। ओके इसको अभी होस्ट किया था, इसकी मेजबानी की थी जगन्नाथ टेंपल। अब आपके दिमाग में पहला एक क्लिक, सबसे पहले क्लिक क्या किया होगा? अरे यार सर ये कहाँ रहा होगा, ये उड़ीसा के पुरी में रहा होगा। नहीं, देखो जम्मू कश्मीर में रहा, एक पॉपुलर फेस्टिवल है गोले मेला इसका नाम है। जगन्नाथ टेंपल में उधमपुर में इसको ऑर्गेनाइज किया गया था। दो एंशियंट टेंपल हैं जो कि भगवान जगन्नाथ के लिए है, एक उड़ीसा के पुरी में सिचुएटेड है जहाँ से रथ यात्रा निकलती है, ओके, और दूसरा मेरे दोस्त जम्मू कश्मीर के उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में है। ओके समझ में आ गया, बहुत सिंपल न्यूज है। जगन्नाथ टेंपल होस्टेड गोल गोले मेला फेस्टिवल, और ये कहाँ पर रहा था? जम्मू कश्मीर के उधमपुर में रहा था। और दो चीजें याद रखेंगे, एक टेंपल उड़ीसा के पुरी में और एक जम्मू कश्मीर के उधमपुर डिस्ट्रिक्ट। ओके केंद्र ने सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन है इसको अपॉइंट किया है वित्त आयोग। अभी एग्जाम में क्वेश्चन आया था, अगर आपने दिया हो 2023 में पेपर, तो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन से संबंधित ये था, एक लाइन लिखी हुई थी और वो टैक्स डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर लिखी थी कि ये इसका बंटवारा राज्यों के बीच में, केंद्र के बीच में कौन करता है, कौन रिकमेंड करता है, तो उसमें ऑप्शंस में अलग-अलग लग दे रखे थे मेरे दोस्त फाइनेंस कमीशन इस तरीके से। अभी पढ़ते हैं तो आपके खुद समझ में आ जाएगा। तो सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन है, उसके इसको केंद्र के द्वारा भी कॉन्स्टिट्यूट किया गया है। अरविंद पनगरिया साहब हैं, ये इसके चेयरमैन रहेंगे। तो फॉर्मर नीति आयोग वाइस चेयरमैन, एक एक शब्द की बड़ी कीमत होती है। नीति आयोग के ये फॉर्मर वाइस चेयरमैन है। चेयरमैन हमेशा कौन होते हैं? Prime minister. नीति आयोग के वाइस चेयरमैन कौन हो गए? फॉर्मर अरविंद पनगरिया साहब, जो कि अभी कोलंबिया यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर है। ओके, कोलंबिया यूनिवर्सिटी। इनको कहा गया है कि आप सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन को हेड करेंगे, आप सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन के तौर पर काम करेंगे।
ऋत्विक रंजन, ऋत्विक ऋत्विक रंजनम, ओके, पांडे, ये सेक्रेटरी बनाए गए। तो दो नाम क्लियर हो गए, एक चेयरमैन कौन और एक सेक्रेटरी कौन, ओके। तो आर आर पांडे या फिर ऋत्विक पांडे या फिर ऋत्विक रंजनम पांडे, इनको सेक्रेटरी बनाया गया है। फाइन, आगे finance commission requested to make its report available. Finance commission को नेक्स्ट फाइव ईयर के लिए मेरे दोस्त 31 अक्टूबर 2025 तक का टाइम दिया गया है कि आपको रिपोर्ट सबमिट करनी है अपनी। तो वित्त आयोग से अनुरोध किया गया है कि वे 1 अप्रैल 2026 से शुरू होने वाली पांच साल की अवधि को कवर करते हुए, ये डेट बड़ी इंपॉर्टेंट बनेगी, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2026 से जो पांच साल का पीरियड होगा उस पीरियड के लिए यहां पर ये अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगा, ओके। और इनको समय दिया गया बेटा 31 अक्टूबर 2025 तक का, ये डेट याद रखना, 31 अक्टूबर 2025। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई? ये दो डेट इंपॉर्टेंट बनेंगी। नेक्स्ट, संविधान के अनुच्छेद 280 एक और वित्त आयोग अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अनुरूप एक कदम में राष्ट्रपति ने वित्त आयोग की स्थापना की। अभी शायद एक क्वेश्चन कल ही पूछा गया आरबी असिस्टेंट में, मैं क्वेश्चंस नहीं देख पाया था कल क्योंकि मुझे आगरा जाना पड़ा था मेरे दोस्त, तो मैं आरबी असिस्टेंट के रिव्यू में नहीं था उस कल, तो मेरे को एग्जैक्ट क्वेश्चंस पता करने क्या रहे थे, उसके बाद मैं आपके साथ डिस्कस भी करूंगा। बट हाँ, इतना था कि प्रेसिडेंट या प्रेसिडेंट के द्वारा इनमें से किनको अपॉइंट किया जाता है, इनको कौन अपॉइंट करता है, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है, article 281 of constitution of India, okay, finance commission act 1951, इसके तहत दी गई जो पावर्स उसके हिसाब से प्रेसिडेंट है ये फाइनेंस कमीशन को एस्टेब्लिश करते हैं, ओके, ये इसके आधार पर इन्होंने इसको एस्टेब्लिश किया। ये टैक्स डिवॉल्यूशन जो होता है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में, उसको लेकर तो अपना सजेशन देता है, रेवेन्यू को लेकर हो गया या फिर मेरे दोस्त जो टैक्स डिवैल्यूएशन होता है उसको लेकर, हिंदी में बोले तो केंद्र और राज्य सरकारों के बीच जो कर हस्तांतरण है, कर हस्तांतरण मतलब टैक्स, हस्तांतरण मतलब ट्रांसफर, जो कर हस्तांतरण है या जो राजस्व है, जो रेवेन्यू है, उसकी वृद्धि के उपायों का सुझाव ये देता है। यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में था कि कौन मेरे दोस्त devolution between central tax devolution केंद्र और राज्य के बीच में सजेस्ट करता है, फाइनेंस कमीशन। यही क्वेश्चन था। अगर मैं सिर्फ इतना रटा दूं कौन अपॉइंट हुआ, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, आप टिक कर लोगे अगर सिर्फ इतना है अपॉइंटमेंट वाला। एग्जामिनर को पता है कि तुम कितना पढ़ के जा रहे हो, इसलिए आप प्लीज उससे एक कदम आगे रहिए, आपको कंप्लीट न्यूज पढ़नी है, ये डेप्थ नहीं है, एक कंप्लीट न्यूज है। कौन अपॉइंट करता है, किसके पास पावर है, आर्टिकल कौन सा है, ये बड़े इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ओके, ये वाली लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको अक्सर बच्चा स्किप कर देता है। इसके बाद इन्होंने बोला कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है वो review the present arrangement for financing disaster management initiative. अब फाइनेंस कमीशन कह रहा है कि हम जो फाइनेंसिंग, जो डिजास्टर मैनेजमेंट इनिशिएटिव्स होते हैं, डिजास्टर आ जाती हैं, जो भी आपदाएं आती हैं, उनके लिए जो पहल की जाती है, जो इनिशिएटिव्स लिए जाते हैं, उसके लिए जो फाइनेंसिंग की जाती है, जो पैसा उपलब्ध कराया जाता है, उसके, उसको भी ये रिव्यू करेगा। Okay, with reference to fund constituted under disaster management act 2005।
समझ में आ गया कि ये क्या-क्या काम करेगा। तो केंद्र और राज्य सरकारों के बीच कर हस्तांतरण, राजस्व वृद्धि के उपायों का सुझाव देने के अलावा संवैधानिक निकाय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत गठित धन के संदर्भ में आपदा प्रबंधन पहल के वित्त पोषण की वर्तमान व्यवस्था की समीक्षा करेगा। मैं हमेशा बताता हूं आपको, दो तरीके की बॉडी होती है जो, जो कि एक संविधान के आधार पर बनती है और एक एक्ट के आधार पर बनती है। एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है और मेरे दोस्त एक जो एक्ट के आधार पर बनती है उसको क्या बोलते हैं हम लोग? एक्ट के आधार पर बताएंगे मेरे दोस्त। ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो गई, ये तो हम लोगों ने समझ लिया, एक कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर बन रही है। जो एक्ट के आधार पर बनती है उसको क्या बोलते हैं? मैं अक्सर आपको पढ़ा था सेबी 1992 में स्टैच्यूटरी बॉडी बना था, जब सेबी एक्ट पास किया गया था, statutory body, constitutional body, act के आधार पर स्टैच्यूटरी बॉडी, संविधान के आधार पर constitutional body. Okay, next, FIH hockey 5S world cup will be held in Oman Muscat. ये न्यूज बहुत शानदार है। पहले तो दो तरीके के वर्ल्ड कप होते हैं, एक एफआईएच वर्ल्ड कप जो नॉर्मल चलता हुआ आ रहा था और एक हो गया FIH hockey 5S world cup. 5S world cup में क्या होगा, 5 का मतलब यहां पर यह है कि जो फील्ड होगा, ठीक है, जहां पर जिस मैदान में हॉकी खेला जाएगा, ठीक है, उसमें 5 ही खिलाड़ी रहेंगे। हाँ, सच में 5 खिलाड़ी रहेंगे, यही मतलब है इस 5S world cup का मेरे भाई। ओके, वैसे नॉर्मल कितने खिलाड़ी रहते हैं सर? 11 खिलाड़ी रहते हैं, बट यहां पर 5 ही खिलाड़ी रहेंगे। ये कल मैं इसके बीच में डिफरेंस पढ़ रहा था, मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लगा कि हॉकी को शायद रिवैम्प करने के लिए और बेहतर बनाने के लिए और इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए इस तरीके के इनिशिएटिव्स लिए गए। ओके, तो FIH hockey 5S world cup ये इस साल ओमान के मस्कट में रहेगा। ओके, 2024 में। सर यहां तक तो समझ में आ गया, ये बताइए कि ये न्यूज क्यों लेकर आई? ये न्यूज तो हमें पहले से पता है। न्यूज असल में ये है, न्यूज ये है कि ये दो खिलाड़ी भारतीय दल का नेतृत्व करेंगे। मतलब कप्तान कौन है, ये एक बार क्वेश्चन आया था, हॉकी ही, हॉकी से ही संबंधित था और कैप्टन पूछा गया था एक वर्ल्ड कप में या कोई किसी इवेंट में। तो इसलिए इसको मैं हमेशा से बोलता हूं इंपॉर्टेंट रहता है कि सुमर, सिमरनजीत सिंह और रजनी इतिमारपू, ओके, ओमान के मस्कट में होने वाले FIH hockey 5S world cup में भारतीय पुरुष और महिला टीम का ये नेतृत्व करेंगे, इनको बतौर कप्तान चुना गया है। बात समझ में आ गई? वर्ल्ड कप कहां पर हो रहा है, भारतीय टीम का कप्तान कौन है, चाहे मेंस या वीमेंस टीम का, दोनों आपको याद रखना है। जो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन है, एफआईएच का मतलब है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, जैसे फुटबॉल संबंधित फीफा, क्रिकेट रिलेटेड आईसीसी, वैसे FIH related to the hockey. Okay, seventh of January 1924 में ये बना था, 7 जनवरी 1924 को। हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के लॉजेन में है, अक्सर पूछता है। प्रेसिडेंट का नाम है मोहम्मद तैयब इकरम, मकाऊ से है ये। हॉकी इंडिया की बात थी, जब हॉकी इंडिया ने अनाउंसमेंट किया था, जैसे क्रिकेट को लेकर आईसीसी है, वैश्विक तौर पे भारत के लिए बीसीसीआई है, उसी तरीके से एफआईएच वैश्विक तौर पे और भारत के लिए हॉकी इंडिया। 2009 में बना था, हेडक्वार्टर नई दिल्ली, दिलीप टर्की, ज्यादा वक्त नहीं हुआ, ये इसके अध्यक्ष हैं, प्रेसिडेंट है। ओके, ये और मैंने यहां पर लिखा है क्योंकि थोड़ा कंफ्यूजन ना हो चीजों को लेकर कि 2024 का जो FIH hockey 5S world cup है, मेंस और वीमेंस दोनों की बात हो रही है, ओमान के मस्कट में होंगे। लेकिन जो मेन एफआईएच वर्ल्ड कप होता है जिसमें 11 प्लेयर खेलते हैं, उसका वेन्यू क्या है सर? उसका वेन्यू देखिएगा, दो शहर है यहां पर, दो देश है यहां पर, एक बेल्जियम और एक नीदरलैंड। ओके, ये दो होस्ट करेंगे। नीदरलैंड के एमस्टेल, एमस्टेल वेन, एमस्टेल वीन में होगा और ये वावरे, तो बेल्जियम का वेवरे और नीदरलैंड का एमस्टेल वीन है, यहां पर इसको आयोजित किया जाएगा। तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इस तरीके के स्टैटिक फैक्ट आपको और भी देखने को मिलेंगे। ठीक है, समझ में आ गया? ऑल डन, क्लियर है? दोनों वर्ल्ड कप में अंतर समझ में आ गया? हाँ जी सर, क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। Next, India UAE joint military exercise, इसका नाम है डेजर्ट साइक्लोन, ये राजस्थान में होगी। तो भारत और यूएई के बीच में ये पहली military exercise है, ओके, जो कहां पर हो रही है ये, मतलब इस साल आपको याद रखना है यूएई में, मतलब यूएई और भारत के बीच में एक्सरसाइज है। बहुत सारे देशों के साथ भारत के अलग-अलग एक्सरसाइज, अलग-अलग, मतलब बहुत सारी एक्सरसाइज होती हैं, जैसे यूएस के साथ युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार कोप इंडिया टाइगर तरफ, नेपाल के साथ सूर्य किरण है, ओके, मालदीव्स के साथ ई कोवरन है, ई कोवरन, श्रीलंका के साथ सिलिनेक्स है, सिलिनेक्स एंड मित्र शक्ति, फ्रांस के साथ है शक्ति, वरुण, गरुण, डेजर्ट नाइट, ये सब फ्रांस के साथ है। उज्बेकिस्तान के साथ है डस्टलिक एक्सरसाइज, ठीक है, रशिया के साथ है इंदिरा, इंदिरा नेवी, ओके, जापान के साथ सिन्यू मैत्री धर्म गार्जियन सहयोग का आयोजन जिमैक्स हो गई। इसी तरीके से सिंगापुर के साथ भी एक्सरसाइज है अग्नि वॉरियर, बोल्ड कुरुक्षेत्र, सिम्बेक्स, ओके, यूके के साथ है अजय वॉरियर, कॉनकन, इंद्रधनुष, कॉनकन, शक्ति, और काफी देश है मेरे दोस्त जिनके साथ भारत के अलग-अलग नाम से अलग बहुत सारी एक्सरसाइज होती है। और सोचिए चाइना के साथ हैंड इन हैंड है, इंडोनेशिया के साथ है वरुण शक्ति, गरुड़ शक्ति, जहां तक है यही है, ठीक है, वरुण शक्ति, गरुड़ शक्ति, ये इंडोनेशिया के साथ एक्सरसाइज है। बांग्लादेश के साथ एक्सरसाइज है सिन्यू मैथ, हाँ, संप्रति, संप्रति एंड बोंगो सागर, जिमैक्स, संप्रति, बोंगो सागर और कॉर्पेट, ये तीन एक्सरसाइज, ठीक है। देखो थोड़ा थोड़ा मुझे भी गड़बड़ हो जाता है, लेकिन मैक्सिमम याद है आपको भी, इसी तरीके से बस उंगलियों पे याद होनी चाहिए सारी। ये एक्सरसाइज हो गई डेजर्ट साइक्लोन, ओके, ये कहां पर हो रही है? राजस्थान में हो रही है। इंडिया यूएई के बीच में एक्सरसाइज है। यूएई की कैपिटल अबू धाबी, करेंसी दिरहम, और भी एक्सरसाइज है इसकी। जायद तलवार, डेजर्ट ईगल और गल्फ स्टार, एक और एक्सरसाइज जोड़ दो, चौथी हो गई डेजर्ट साइक्लोन, ठीक है। जायद तलवार, डेजर्ट ईगल, गल्फ स्टार, याद रहेंगी। एक नंबर है यार, फोकट का नंबर है। कहां पर होनी है, किन देशों के साथ एक्सरसाइज है, पहला एडिशन है, पहली एक्सरसाइज है, ये आप याद रखेंगे। Okay, India UAE joint exercise 2024, exercise का नाम है डेजर्ट साइक्लोन, पहला एडिशन है, पहला इसका संस्करण है।
एंड्रू पॉल सबर्टन, ओके, इनको अभी अपॉइंट किया गया है। एंड भाई साहब ये ब्रिटेन से हैं। कहां से? ब्रिटेन से। ओके, इनको यूएनएफपीए में न्यू असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल के तौर पर अपॉइंटमेंट किया गया इनका, न्यू असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल। तो यूएनएफपीए में न्यू असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल बोलिए या फिर डिप्टी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मैनेजमेंट बोलिए, इसके तौर पर अपॉइंटमेंट रहा ब्रिटेन के एंड्रू पॉल सबर्टन का। ओके, अब साहब ने मेरे दोस्त किनको रिप्लेस किया है, तो ही succeeded okay in Petersen of Denmark. तो पीटरसन डेनमार्क के उनका इन्होंने स्थान लिया है। इनका अनाउंसमेंट किया था यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल का नाम है एंटोनियो गुटरस। गुटरस साहब पुर्तगाल से है। अक्सर पूछ लेता है कि यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल का नाम क्या है, Antonio Guterres. He is from which country? Portugal. Portugal capital Lisbon, currency euro. Denmark की कैपिटल कैपिटल क्या? Copenhagen, currency krone. Okay, Britain की कैपिटल क्या? लंदन, करेंसी पाउंड स्टर्लिंग। सारी चीजें याद रखनी है। यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड ये एक संस्था है जिसका काम होता है मैटरनल हेल्थ यानी प्रजनन और जो मातृ स्वास्थ्य है विश्व भर में उसको इंप्रूव करना इसका काम है, उसके लिए संस्था काम करती है। इसका फॉर्मेशन 1969 में हुआ था। Headquarter New York City, United State, US के न्यूयॉर्क में इसका headquarter. Okay, Association of South East Asian Nation ASEAN tourism forum 2024 will be held in Laos. Laos की कैपिटल है विंतियाने। क्या नाम बेटा? विंतियाने। और यहां पर 2024 का आसियान टूरिज्म फोरम रहेगा। असल में आसियान की जो अध्यक्षता है वो लाओस के पास चली गई 2024 के लिए। ओके, आसियान समिट वही होस्ट करेगा। तो ऐसे में अब ये है उससे संबंधित सारी मीटिंग लाओस ही होस्ट करेगा। तो टूरिज्म जो फोरम होगा वो लाओस के विंतियाने में रहेगा। इसकी थीम है quality responsible tourism sustaining ASEAN future. Okay, ASEAN 8 अगस्त 1967 को बना था, एट्थ ऑफ अगस्त 1967 को। हेडक्वार्टर इंडोनेशिया के जकार्ता में है। चेयरमैनशिप 2024 की लाओस के पास है। मेंबर कुल मिलाकर 10 हैं। ओके, 10 में यहां पर ब्रुनेई है, कंबोडिया है, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam. एक देश है, इसका नाम आपको बताना है जिसको 11वें मेंबर के तौर पर प्रपोज किया गया। अभी ऑफिशियली वो जुड़ा नहीं है, बट हाँ भविष्य में जुड़ जाएगा 11वें मेंबर के तौर पर। आपके लिए होमवर्क है, 3 सवाल हो गए आज आपके लिए। ओके, बता पाओगे ना? हाँ सर, तीनों के जवाब देंगे। ठीक है, सेक्रेटरी जनरल का नाम है काउ किम होन, ये 15वें नंबर के सेक्रेटरी जनरल है। नेक्स्ट, महाराष्ट्र ने कहा है कि वो केडी जाधव साहब का जो बर्थडे है उसको स्टेट स्पोर्ट्स डे के रूप में सेलिब्रेट करेगा। बेटा कैसे सेलिब्रेट करेगा? स्टेट स्पोर्ट्स डे के रूप में सेलिब्रेट करेगा। ओके, अब ध्यान से सुनिएगा। <clears throat> महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने कहा कि यार अब ये पहले इनके बारे में बता देता हूं। केडी जाधव साहब का जन्म हुआ था सतना, सतरा डिस्ट्रिक्ट में। एक सतरा जो जिला है, सतारा जिला है, उसका छोटा सा गांव है गोलेश्वर गांव, वहां पर इनका जन्म हुआ था। ये पहले स्पोर्ट्समैन है, पहले स्पोर्ट्समैन है इंडिपेंडेंट इंडिया के, स्वतंत्र भारत के, जिन्होंने इंडिविजुअल मेडल जीता था। कहां पर? ओलंपिक में। तो जो हेलसिंकी ओलंपिक रहा था, ओलंपिक भी कहां पर रहा था? फिनलैंड के हेलसिंकी में। तो नाम हो गया हेलसिंकी ओलंपिक। 1952 की बात, उन्नीस सौ बावन की बात है। उन्नीस सौ बावन में इन्होंने रेसलिंग कैटेगरी में, फ्री स्टाइल रेसलिंग कैटेगरी में भारत के लिए पहला इंडिविजुअल मेडल जीता था। ओके, अभी तक आपने देखा होगा मेडल इंडिविजुअल नहीं आता, हॉकी जीत रहा था, हॉकी में आ रहे थे, लेकिन मेरे दोस्त इंडिविजुअल मतलब व्यक्तिगत तौर पर किसी ने मेडल जीता था, तो वो ये था, और वो भी ब्रॉन्ज मेडल रहा था। और साहब को पॉकेट डायनामो के नाम से जानते थे, पॉकेट डायनामो। अब ये पॉकेट डायनामो मतलब क्या होता है, जिनकी हाइट कम होती है मेरे दोस्त, हाइट इतनी नहीं होती बहुत ज्यादा, लेकिन बहुत स्ट्रांग होते हैं, उनको बोला जाता पॉकेट जैसा नहीं, मतलब छोटा पैकेट बड़ा धमाका ऐसा करके बोलते हैं, ठीक है। तो पॉकेट डायनामो के नाम से इनको जाना जाता था। जाधव साहब के बारे में क्लियर हो गया क्यों इतने इंपॉर्टेंट है ये। अब इसलिए इंपॉर्टेंट है वो हमने देख लिया। अब इनकी वजह से अब कहा जा रहा है इनकी बर्थडे पर 15 जनवरी को अब स्टेट स्पोर्ट्स डे मनाया जाएगा। ओके, और कौन मनाएगा? महाराष्ट्र मनाएगा। तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने कहा है कि जो इंडियन ओलंपियन है केडी जाधव साहब, उनका जो नाइनटी एट्थ बर्थडे एनिवर्सरी है फिफ्टींथ ऑफ जन 2024, इसको स्टेट स्पोर्ट्स डे के रूप में मनाया जाएगा और हर साल मेरे दोस्त ये मनाया जाएगा। ओके, एनपीसीआई ने UPI for secondary market launch किया, एक बेहतर इनिशिएटिव है। हर क्षेत्र में यूपीआई का इस्तेमाल किया जा रहा है। आईपीओ के लिए तो शुरू किया ही गया था, अब सेकेंडरी मार्केट के लिए भी किया गया है। तो यहां पर कहा जा रहा है कि 1 जनवरी 2024 से बीटा फेज मतलब हो गया एक तरीके से पायलट बेसिस पे, ओके, पायलट बेसिस पे, आ, मतलब टेस्टिंग वाला बोल सकते हो आप लोग। तो in its beta phase for equity cash segment NPCI National Payment Corporation of India, जो कि भारत में रिटेल पेमेंट को लेकर अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है, हर काम किसी न किसी को दिया गया है। तो जो रिटेल पेमेंट है, जो आप छोटे मोटे ट्रांजेक्शन करते हो पूरे दिन में, जैसे कि गोलगप्पे खाने से लेकर मेरे दोस्त भगवान में मंदिर में पूजा करने के लिए फूल लेने तक आप जब पेमेंट करते हो तो वो कैश करते थे, वो कैश में यानी रिटेल जो पेमेंट कर रहे थे उसको डिजिटल किया गया। उसके पीछे पूरा हाथ एनपीसीआई का, उसने यूपीआई तैयार किया है। तो वही लिखा है कि एनपीसीआई ने यूपीआई फॉर सेकेंडरी मार्केट भी लॉन्च कर दिया है। तो एनपीसीआई अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है रिटेल पेमेंट के लिए भारत में 2008 में ये बना था। दिलीप असबे एमडी एंड सीईओ हैं। और यूपीआई का इस्तेमाल किया जाता है इमीडिएट कैश ट्रांसफर के लिए। आप ट्रांजेक्शन करते हो तुरंत की तुरंत पैसा ट्रांसफर हो जाता है। ओके, मोबाइल डिवाइसेस से राउंड द क्लॉक 24 घंटे में कभी भी आप कर सकते हैं। ये मैं एक बार कल आपको डिस्कस करूंगा क्योंकि अब समय ज्यादा हो चुका है मेरे दोस्त। ओके, थोड़ा मैं डिटेल इसके लिए लूंगा, कल इसके बारे में और डिस्कस करूंगा। असम स्टेट है, ठीक है, ये एक बार आप लोग मेरे दोस्त असम स्टेट देख लिए। 26 जनवरी 1950 को ये बना था। ओके, इसके अलावा और क्या आपको याद रखना है वो जरा देख लेते, एक सेकंड रुकना, वन मिनट।
डिस्ट्रिक्ट, एक बार डिस्ट्रिक्ट क्रॉस चेक करने पड़ेंगे मेरे को, ठीक है, एक बार मैं क्रॉस चेक करूंगा डिस्ट्रिक्ट। स्टेटहुड 26 JANUARY 1925, 1950 को ये 50 को ये बना था। दिसपुर कैपिटल है, हेमंत विश्व शर्मा यहाँ के मुख्यमंत्री, गवर्नर का नाम गुलाब चंद कटारिया है। लोकसभा की सीट 14 है, राज्यसभा की सीट 7 है। लार्जेस्ट सिटी गुवाहाटी जो कि ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा हुआ है मेरे भाई। ओके, ऑफिशियल लैंग्वेज असमी है। बॉर्डर स्टेट में अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम और वेस्ट बंगाल है। बॉर्डर यहाँ पर भूटान और बांग्लादेश के साथ भी शेयर करता है, ठीक है। ये मैप है, इसको एक बार कल और स्टडी करेंगे हम लोग, थोड़ा ज्यादा समय हो गया आज। डिब्रू साइखोवा, काजीरंगा, मानस, नामेरी, औरेंग, चार नेशनल पार्क है। औरेंग भी लिख लेना, एक रायमोना लिख लेना और एक देहिंग पटकई लिख लेना, ये तीन और नेशनल पार्क हैं। ओके, टोटल मिलाकर सात है। पवितोरा, बुरा चपोरी, चक्रशिला, लाओखोवा, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। एक और लिख लेना गरम पानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इसके अलावा मेरे दोस्त ये लार्जेस्ट रिवर आइलैंड जो है वो असम में है, ब्रह्मपुत्र रिवर में, इसका नाम माजुली है। इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम भी आपका असम में है। कामाख्या टेम्पल, सुक्रेश्वर टेम्पल भी आपका असम में है और लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी आपका असम में है। क्लियर, डन। बाकी आप लोगों को मेरे दोस्त किसी भी पेड बैच में एडमिशन लेना है, आज 81% डिस्काउंट भी है और ईयर साल का पहला दिन है, बेहतर तरीके से मेरे साथ जुड़िए। मैं आपके लिए मेरे दोस्त आपसे ज्यादा मेहनत करने के लिए तैयार हूं, बस आप लगातार मेरे साथ जुड़े रहिए। सुबह 7 बजे जुड़िए, दोपहर में 12 बजे जुड़िए। यूट्यूब पे आपको बेहतर नहीं सुपर बेहतर मिलेगा। आज आपको 12 बजे भी मेरे साथ जुड़ना है। आप कोड यूज कर सकते हैं मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए, क्योंकि एप्लीकेशन पे एक्स्ट्रा 1% डिस्काउंट मिलता है, 81% Y one six eight, Y one six eight code. Okay, इसके अलावा ये सारे महापैक है। Bank Maha Pack उनके लिए जो bank और इंश्योरेंस की तैयारी कर रहा है, सिक्स प्लस सिक्स मंथ का Bank Maha Pack 2720 का पड़ेगा, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मंथ का Bank Maha Pack 3652 का। ये सब मेंबरशिप है। Bank इंश्योरेंस की तैयारी करेंगे तो Bank Maha Pack, Bank इंश्योरेंस के साथ साथ regulatory body RBI grade B, NABARD, SEBI, SIDBI इनकी तैयारी करेंगे तो Bank Maha Pack प्लस Bank SSC दोनों की तैयारी अड्डा का महापैक। ओके, ये मेरा फाउंडेशन बैच है, 5 JANUARY से शुरू हो रहा है for financial awareness, for general awareness. Okay, SBI capsule batch हम लोग का 15 JANUARY से शुरू होगा। ओके, जैसे एसबीआई एग्जाम होगा उसके बाद हम लोग अपना एसबीआई कैप्सूल बैच ले आएंगे। ये दोनों बैचेस आपका वॉरियर प्रो का पार्ट है। वॉरियर प्रो पे भी आपको 81% डिस्काउंट मिल रहा है, वाई वन सिक्स एट कोड आप लगा सकते हैं। ओके, ये मेरी बुक है जुलाई अगस्त सितंबर की, अक्टूबर नवंबर दिसंबर की इस फर्स्ट वीक में आपको मिल जाएगी। ये जुलाई अगस्त सितंबर की बुक 173 रुपीज की पड़ेगी, 240 की है। कोई भी प्रिंटेड बुक, ई बुक या मॉक लेना उसके लिए कोड है Y one six eight S code. Okay, session पसंद आए तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा कैसा लगा आपको सेशन और आपकी चाहत क्या है, मेरे से एक्सपेक्टेशन क्या है। प्लस उसके अलावा मेरे दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलना। शुक्रिया दोस्तों, bye bye, take care, Radhe Radhe.